एक छोटी सी कहानी हैं बड़े ध्यान से सारी भेने अमल करेंगी और बड़े ध्यान से सुनेंगी अगर अच्छा लगे तो मुझे आशिरवाद देना नहीं तो मेरे पास ही रहने देगा देखिए सच्सु मा और हमारी बबली दीदी से क्या कहती है यारी बबली सच्सु मासे बबली दीदी कहने लगी के हाँ ममING जी बोलिए जी आप क्या कहना चाहती हो मुझे एक पपचाय लादे बना के हमारी बबली दीदी कहने लगी ममी जी अभी लेके आई ठैरो मगर ममी ची मेरा आप Сए एक कहना है आप ​​ चाहाई पिए चाहाई दो मिनट का टाइम में अभी आप चाहाई के आती हूं और बबली दीदी ने दवाया अपने कमरे में आ और मम्मी जी कहने लगी कि मेरी बबली चाय लेके आ रही होगी तो बड़े ध्यान से सारी बहने मेरे गीत के लिए अमल करेंगी और किस तरीखे से ओम जे जे सास बहू स्वामी जे जे सास बहू और भोली भाली सासू और सीधी सादी सासू तो चार सो बीस बहू मम्मी जी कहने लगी अरी बबली तो दो मिनित का टान देके गई मुझे तो अभी तक चाहे लेके नहीं आई और मम्मी जी बबली दीदी के कमरे में गुस्ती चली गई बड़ा आराम से लगा तकिया एसी की हवा में सो रही है और ससूमा क्या कहने लगी सारा सारा दिनी ये पले नपे सोवे कुछे भी ना कामे करे सारा सारा दिनी पले नपे सोवे कुछे भी ना कामे करे सामे को आवे गरे वाला सामे को आवे गरे वाला तो तुरंत की चन में गोशे ओम जै जै सासे बहू मंदी जी कहने लगी बबली चल मेरे लिए तु चाय नहीं लाई तो तेरी ननद और नने दोई आ रहे हैं सारा दिन तो ये बुडिया परिशान करती है मेरे को अब ननद और नने दोई आ रहे हैं तो हमारी बबली दीदी क्या कहती हैं अर जवया में सुसरे की बेटी सीर में दरद बताए स्वामी जवया में सुसरे की बेटी सीर में दरद बताए जवया में पी हर से तो चार समों से लाए जय जय सास बहू की जय हो जय जय सास बहू की जय हो इमाची सानाल्या को जय हो हो हुँ कि झाल्या घू हो हुँ